Hello students, रचनास कुरियेशन कर्ची से कलम तक में आपका स्वागत है। आज की वीडियो एक ऐसे टॉपिक के बारे में हैं, जो किसी भी कॉंपटिटिव एक्जाम में जिससे तीन से चार कोश्चन कंपल्सरी आते ही हैं। चाहे वो ट्रडिशनल कोश्चन हो, यानि कि आयोग का गठन हो, आयोग के मुख्याले हो, और आयोग से जुड़े आयोग के कार और अरुदेश हैं, या पिर करेंट अफ्यर्स हो, मैं ऐसे 10 आयोग को कवर कर रही हूं आज जिससे हर साल, हर प्रतियोगी परिक्षा में कोश् तो अगर आप किसी भी तरह की competitive exam के तयारी कर रहे हैं, चाहे RRB हो, banking हो, UPSC हो, PCS हो, SSC हो आपके तयारी कर रहे हैं, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि इस से आपके 2-3 questions जरूर कवर हो जाएंगे, वीडियो अगर आपको अच्छी लगेगी और औ आपके दिमाग में होंगे, तो मुझे comment section में comment करके बताइएगा, मैं उसका भी answer आपको दे दूँगी, और वीडियो को ज्यादा स्यादा लोग तक share करिएगा, मेरे चैनल पर पहले वार विजिट कर रहे हैं और तैयारी से जुड़े हुए हैं, तो प्लीज मेरे चैनल के red subscribe button को दबा लीजिए, free of cost, सारी वीडियो update आपको सबसे पहले मिलेगी, तो चली शुरू करते हैं, आयोग, 10 ऐसे आयोग जिनसे हर साल पूछे जाते हैं question, traditional plus current affairs, तो सबसे पहला आयोग है, नीती आयोग, नीती आयोग का current affairs का question कि इसके अभी अध्यक्ष कौन है, नरेंद मोधी, उपाध्यक्ष कौन है, राजीव कुमार, और CEO कौन है, अमिताब कान्त, ये हो गया आपका नीती आयोग से रटेट current question, अब नीती आयोग यानी NITI, रास्टिय भारत परिवर्तन संस्थान, ये किसकी जगह पे आया है, योजना आयोग की जगह पर, कब आया है, एक जैनवरी 2015 में प्रस्ताव जारित हुआ था, किस तरह से काम करेगा ये, ठिंक टैंक की तरह काम करेगा, ठिंक टैंक की तरह काम करेगा, और इसका मुख्याले कहां है, नई दिल्ली में है, ये हो गया आपके प्री पॉइंट ओफ यू से question, मेंस पॉइंट ओफ इसके और भी aspects बनते हैं, उसमें कुछ conceptual आ सकता है, प्री में अगर UPSC की तयारी कर रहे हैं, तो आपके और भी question बनेंगे, जैसे की इसका कारी क्या है, कारी है, ग्राम इस्तर पर योजना तयार करना, ज्यान नवाचार, उद्यम शिल्ता, सहाय प्रणाली का निर्मान करना, पुराद्योगी की का निर्मान करना, इसके उपाध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त होते हैं, ये एक important question है, तो उपाध्यक्ष रहे हैं, वो प्रध से questions आते हैं, पॉलिटी के section में, especially GS में, तो इसके अध्यक्ष कोन है, पहले current का देख लेते हैं, अर्विंद सक्सेना, अर्विंद सक्सेना है इसके अध्यक्ष, ठीक है, प्रधम लोग सिवा आयो किस थापनाव, जो traditional question पूछे गया हैं, वो बता देती हूं, मैं, October 1926 में, ये जब सम्यदानिक प्रवधान के तरत किया गया तो 26 October 1950 में सम्यदानिक प्रवधान के तहत किया गया, उसके बाद सम्यदानिक संस्था बन गई है, article 315 से 323 तक है, इसका वर्णन, पार्ट कौन सा है, पार्ट है इसका 14, सम्यदान के 14 वे भाग में, सदस से कितनी होते हैं सदस इसमें होते हैं 9 से 11 तो UPSC संग लोग सेवायोग के अध्यक्ष अर्विन सक्सेना अक्टूबर 1926 में गठन समयधानी गूप से 26 अक्टूबर 1950 को अनुचेद 315 से 323 कौन से भाग में हैं 14 भाग में सदस कितने होते हैं 9 से 11 यह questions पूछे जा चुके हैं संग लोग सेवायोग के बारे में यह हो गया आपका दूसरा आयोग फटाफट से करेंगे और रिवीजन हो जाएगा इसी बाने आपका सारा आयोग ट्रडिशनल करेंट अफेर्स के साथ तीसरा आयोग क्या है विधी आयोग वीडियो अगर देख रहे हैं और आपको यूसफुल लग रही है तो प्लीज लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा विधी आयोग कौन सा है एक इसवा है एक इसवा कौन है इसके अद्द्रश वलवीर सिंग चौहान वलवीर सिंग चौहान आप जरा इसके विधी आयोग के बार में ट्रडिशनल जो पूछे गया है कोश्चन वो देख लेते हैं तो विधी संबंदी विशय पर महत्कुन सुझाओ देने के लिए विधी आयोग का गटन किया गया अब तक 21 आयोग गटित किया जा चुके है प्रथम आयोग कब पहला तो वह पांच अगस्त 1905 को बना था जो विधी आयोग वो था पांचवा आयोग स्वातन के बार जो बिदिय आयोग बना वो पांचवा आयोग था जिसके अध्यक्स को थे मोतिलाल चिमनलाल मोतिलाल चीमनलाल एक ही में है मोतिलाल चीमनलाल इसी समय सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट लोवर कोर्ट यह सब चीजे आई यानि कि पांच बाच है वो आपके लिए दो कारण से important है एक तो आजादी के बाद पहला आयोग था यह और दूसरा इसी समय लोवर कोर्ट, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट यह सारी चीजे आई तो यह हो गया आपका तीसरा आयोग विधी आयोग important है जो लोग regular तैयारी करें उनको पता होगा किस आयोग से questions आते हैं चौथा आयोग क्या है महिला आयोग महिला आयोग इसकी अध्यक्ष कौन है अभी रेखा शर्मा अब इसका traditional जो पूछा क्या है कोशन संसत द्वारा 1990 में पारित अधिनियम के तहर्ट जैनवरी 1992 में गठित किया गया एक सम्वैधानिक निकाय है महिला आयोग क्या है सम्वैधानिक निकाय है इसके अलावा अब तक की जो अध्यक्ष रही है उनका मैं फटा-फट से नाम बता देती है जैनती पतनायव वी मोहिनी गिरी विभा पारसार्थी पुर्णिमा आडवानी गिर्जा व्यास ममता शर्मा ललिता कुमार मंगलम और एका शर्मा इसमें इंपोर्टेंट आपके लिए हैं गिर्जा व्यास क्योंकि ये महिला आयोग की ऐसी अध्यक्ष जो दो बार रही है गिर्जा व्यास ठीक तो ये महिला आयोग से रिलेटर्ट ट्रडिशनल कोईस्चन्स हो गए आपके अभी अरेखा सर्मा और गिर्जा व्यास जो है वो दो बार रह चुकी है अब चौथा आयोग हो गया अब देख लेते पांचवा वेतन आयोग तो अभी कौन सा आयोग है सात्वा वेतन आयोग है कौन है इसके अशोग कुमार माथूर ठीक है प्रथम आयोग कब गटित हुआ था उनिस सो ची आलिस में जिसके अध्यक से स्री निवास वार्दा चलिया इस आयोग में निंतम आय को कितना किया गया था पचपन रुपया प्रतीमा और अधिक्तम को किया गया था दो हजार रुपया प्रतीमा आजादी के 10 साल बाद दूसरा आयोग गटित हुआ ये कोश्चन इंपोर्टेंट है उन्नी सो सम्तावन में जिसके अध्यक्ष थे जगननाथ दास ये इंपोर्टेंट कोश्चन है जगननाथ दास 1970 में तीसरा बना था वो है थे रगुवीर दयाल चौथे आयोग किसी पालिस के अधार पर देज में पहली बार ससक्त बलो के अधिकारियों के लिए रैंक वेतन की अधारना लागू किया गया था हाला कि बाद में इसी सुप्रीम कोट ने अवयर गोशिट कर दिया था इसके अध्यक्ष थे पी एन सिंगल चौथा थे पी एन सिंगल पांचवे के थे जस्टिस रत्नवेल पांडिया यह इतने इंपॉर्टन नहीं है छठा भी बी एन स्रीकुष नगता है लेकिन सभी वेतन आयोग में सबसे ज्यादा सैल्वी में प्रतिशक विद्धी किसमें हुई यह इंपॉर्टन है यह सबसे ज्यादा सैल्वी प्रतिशक में विद्धी हुई थी इसके अलावा इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि इस बार का अधिक्तम कितना है और मिनिमम कितना निन्तम वेतन इस बार का 18,000 और अधिक्तम है 2,25,000 तो यह पांच आयोग मैंने आपको इंपॉर्टेंट बता द्राइव सबसाइर और मिन और अधिक्तम還ितने ई Самने रा दемो हैँ कि बार का आधिक्तम कितना आपएर श में पतावा इवार